Hello and welcome dear students, स्वागत है आप सभी का आज के Sunday Special Video में। बच्चों, आज का टॉपिक मैंने रखा है, पुराना चीज़ रखा है। पहले जब लोग घरों में रहा करते थे और उस समय पुराने समय में अक्सर बिजली नहीं हुआ करती थी और शाम को ज़्यादातर लोगों के यहाँ ढिबरी हुआ करता था, लालटेन हुआ करता था और उसको जलाकर, और ज़्यादा रूम हुआ नहीं करता था। उस समय फैमिली में जितने भी लोग हुआ करते थे लगभग एक ही जगह रहते थे। और फिर बच्चे जो होते थे दादा दादी के पास, नाना नानी के पास कहानियाँ अक्सर सुना करते थे। तो उन्हीं कहानियों में से कुछ ऐसी कहानियाँ होती थी जो बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करती थी और वो चीज़ जो मैंने सुना था उस समय और जो मुझे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगा उसका एक टॉपिक मैंने ले लिया है और मैं इसके बारे में बतलाऊंगा। मेरे पिताजी अक्सर जब यहाँ पे काम किया करते थे कॉलफील्ड एरिया में और वो गांव जाया करते थे, पहले हम लोग गांव पे रहा करते थे, तो वहाँ जब जाया करते थे तो कुछ ना कुछ इस तरह का धार्मिक चीज़ें या फिर उन लोगों ने उस तरह का कुछ अच्छी चीज़ें पढ़ाई क्या पहले उन लोग पढ़े जो रहते थे उन्हीं से संबंधित बातें बतलाया करते थे। गाँव में अक्सर बहुत कम लाइन रहा करता था। मुझे पता है कि जब मैं बच्चा था उस समय बहुत कम लाइन आता था, कई घंटा लाइन कटा हुआ रहता था और फिर कब आएगा उसका कोई कुछ कहना नहीं है। तो उस दरमियान जो है जब मेरे पिताजी जाया करते थे तो कुछ ना कुछ उस तरह की बातें सुनाया करते थे या फिर धार्मिक कहानी बतलाया करते थे। इस पे बात करने से पहले मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों से शेयर करूंगा, क्योंकि अब इतने दरमियान में, वन वीक के दरमियान में क्या बीतता है चैनल पे या किस तरह के कमेंट आते हैं बच्चों के। तो मैं बतला दूं कि अभी एक स्टूडेंट, एक लड़की है जो वो अपने क्लास की कुछ क्वेश्चन आंसर के लिए वो मुझसे रिक्वेस्ट की थी, तो मैंने उसका ये मंगवाया। उसको बोला कि आप पिक्चर जो है भेज दो चैप्टर का, मैं उसका आंसर करके दे दूंगा। लेकिन क्या होता है, मोबाइल में उतना ज़्यादा स्टडी करना, पढ़ना, छोटे छोटे लेटर्स होते हैं, उतना स्टडी करना बहुत मुश्किल होता है। आप स्क्रीन को इधर करो, फिर इधर करो, फिर उधर करो, बहुत प्रॉब्लम होता है। एक बुक से पढ़ना और एक मोबाइल से पढ़ना, मोबाइल से पढ़ना ईजी नहीं होता है। उसके बाद मोबाइल में कई सारे लेटर्स क्लियर नहीं दिखते हैं, इस तरह का होता है। तो मैं नहीं दे सका, उसको मैंने मैसेज कर दिया था, नहीं दे सका। हो सकता है मैं आगे दे सकूंगा या फिर देने में मुझे काफ़ी टाइम लग जाए, ऐसा भी हो सकता है। और जब उसे चाहिए उस समय में नहीं मिलेगा तो उसको तो प्रॉब्लम होगा। तो मैं सोच रहा था कि अगर एक व्हाट्सअप ग्रुप हो, मैंने तो ऐसे क्रिएट किया था लेकिन फिर मैंने डिलीट कर दिया, मुझे लगा कि ये यूजफुल नहीं होगा। लेकिन अब मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि कहीं का बच्चा हो, उसको पता नहीं है, उसको आंसर उसके पास नहीं है, लेकिन अगर किसी दूसरे बच्चे के पास है तो अगर ग्रुप में जुड़े हुए रहेंगे और वो वहाँ से मैसेज करेगा, कोई भी मैसेज करेगा कि किसी के पास इसका आंसर है तो आप यहाँ पे ग्रुप में दे दें, तो इससे क्या होगा कि सारे बच्चों को मिल जाएगा। और दूसरी एक बात और है, कई बार मेरे पास भी आंसर होता है, किसी चीज़ का आंसर होता है, लेकिन मैं उसको यूट्यूब पे नहीं डाल सकता, क्योंकि यूट्यूब पे डालने का मतलब है कि आप उसको सटीक ढंग से पूरा वीडियो बना के अच्छे से उसको डालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो हमेशा के लिए वहाँ रहने वाला है। यूट्यूब वीडियो जो है आप इस तरह से कोई भी इस तरह से बनाना चाहता है कि वो हमेशा वहाँ सटीक रूप से रहे, ताकि लोग उसको देखने में देखने में भी अच्छा लगना चाहिए और सारा कुछ अच्छा हो, क्लियर हो, ऐसा होना चाहिए। इसीलिए मैं मेरे पास भी जब भी कुछ आंसर होता है उसको जब तक मैं पूरा क्रिएट नहीं कर लेता, बना नहीं लेता पूरी तरह से, तब तक मैं यूट्यूब में उसको नहीं डाल सकता, और तब तक जब तक मैं यूट्यूब में डालता नहीं हूँ तब तक शेयर नहीं कर सकता। जैसे तैसे तो यूट्यूब में डाला नहीं जा सकता, लेकिन व्हाट्सअप में उसको शेयर किया जा सकता है। मैं यहाँ पे ऐसा सोच सकता हूँ कि अगर यूट्यूब में रहता तो मुझे वॉच टाइम मिलता, लेकिन व्हाट्सअप में है तो मुझे उसका बेनिफिट्स नहीं मिलेगा। लेकिन ऐसा ये अच्छा नहीं है, मुझे चाहिए कि बच्चों को मिल जाए और उसे बेनिफिट हो, सबसे बड़ा चीज़ ये है। इसीलिए मुझे ये नहीं सोचना है कि मुझे वॉच टाइम मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, व्यूज मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। मिलना होगा वो तो टाइम टू टाइम फिर नए बच्चे जुड़ते रहेंगे, आते रहेंगे, उस हिसाब से तो मिल ही जाएगा। इसीलिए अभी जिसको ज़रूरत है, अगर मेरे पास है तो मैं शेयर कर दूंगा, और जिस और किसी दूसरे बच्चे के पास है तो फिर वो शेयर कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि किसी और बच्चे को जिसको हेल्प चाहिए उसको मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात है, यहाँ से हेल्प मिलना जरूरी है। किसी को भी कोई ज़रूरी नहीं कि वीडियो बना के ये सारा कुछ क्रिएट किया जाए कि चलो बहुत सारा पैसा कमाना है, ये बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, पैसा आने वाले समय में आ जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा चीज़ ये है कि जिसको हेल्प चाहिए अभी मिलने का है तो उसको मिल जाए, वो सबसे अच्छा है। तो मुझे तो लग रहा है कि एक ग्रुप होना चाहिए, अब मुझे लग रहा है, लेकिन अगर आप लोगों को लगता है कि होना चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बतलाएं, तो मैं फिर एक ग्रुप क्रिएट कर देता हूँ। लेकिन मैं एक चीज़ और बतला दूं कि मैं यूट्यूब पे जितने भी वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए यूट्यूब पे मैं ज़्यादा समय देता हूँ, यूट्यूब पे समय देता हूँ, इसके बाद अपना काम पे समय देता हूँ, क्योंकि मेरा काम नहीं चलेगा तो सारा कुछ बंद हो जाएगा। तो फिर पहले मैं बतला दे रहा हूँ कि व्हाट्सएप पे बहुत कम मैं चेक करता हूँ, जब तक चेक करता हूँ, इसीलिए मैं उस पर आप ज़्यादा समय मैं नहीं दे पाऊँगा, बीच बीच में मैं चेक कर लूँगा। अगर आप लोग को लगता है कि होना चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बतलाएंगे। तो आइए टॉपिक पे चलते हैं कि उस समय क्या टॉपिक हुआ करता था। तो उस समय एक चीज़ आप लोग शायद सुने होंगे या नहीं सुने होंगे, तो मैं बतला देता हूँ। उस समय संस्कृत का बहुत ही विशेष रूप से पढ़ाया जाता था। संस्कृत लोग ज़्यादा पढ़ते थे, स्टूडेंट भी पढ़ते थे और टीचर भी उसको इंटरेस्ट के साथ पढ़ाया करते थे। उस समय स्टूडेंट्स को एक टॉपिक बतलाया जाता था, संस्कृत में ही था, विद्यार्थिनम पंच लक्षणम, मतलब विद्यार्थी के पांच गुण होते हैं या होने चाहिए। तो कौन कौन से हैं? ये पांच लक्षण हैं: अल्पहारी, गृहत्यागी, स्वान निंद्रा, बकोध्यानम, कागचेष्टा। इस तरह से, कोई इसका सीरियल नंबर मुझे तो याद नहीं है, लेकिन इस तरह से बतलाया जाता था। अल्पहारी, गृहत्यागी। अल्पहारी का मतलब होता है अल्प मतलब थोड़ा, भोजन जो है आप थोड़ा कीजिए, मतलब कम कीजिए।
उसके बाद गृह त्यागी। गृह गृह मतलब घर होता है, संस्कृत में आप लोग पढ़े होंगे। गृह मतलब घर होता है और त्यागी मतलब छोड़ना, मतलब विद्या प्राप्त करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए अगर आप लोगों को घर छोड़ना पड़े। कई बार होते हैं लोग तैयारी करने के लिए दूसरे जगह जाते हैं, पढ़ाई करने के लिए बहुत दूर चले जाते हैं। गांधी जी भी बैरिस्ट्री की पढ़ाई करने के लिए लंदन गए थे। तो इसी तरह से इस तरह की समस्याएं आ सकता है। अगर आप लोग पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई करने के दौरान हो सकता है कि घर छोड़ना पड़े और छोड़ दीजिए, वही अच्छा है। इसके बाद स्वान निंद्रा। स्वान मतलब होता है कुत्ता और निंद्रा मतलब सोना। कुत्ते के समान कुत्ता जो होता है वो पूरी गहरी निंद्रा में नहीं सोया करती है। जैसे ही कुछ छोटा मोटा चीज आहट होगा तो वह तुरंत ही जाग जाता है। इसी तरह से इस तरह से नहीं सोना है कि बस घोड़ा बेच के सो गए और फिर उठना नहीं है। इस तरह से ध्यान रखना है, कुछ भी हुआ तो तुरंत उठ जाना है। उसके बाद काक चेष्टा। काक मतलब होता है कौवा और चेष्टा मतलब कौवे की तरह सतर्क रहना है। कोई भी चीज हुआ, कहीं भी कुछ घटना घटने वाला है या कुछ इस तरह की चीजें होने वाला है तो सतर्क रहिए। एग्जाम होने वाला है तो उसके पहले सतर्क रहिए। कुछ और इस तरह की चीजें हो सकती है। इसके अलावा बको ध्यानम, ध्यान बको ध्यानम मतलब ध्यान लगाना है बगुले की तरह। बगुला किस तरह से ध्यान लगाता है उसके बारे में कुछ चैप्टर भी बने हुए हैं। जैसे कि बगुला जो होता है वो छिछले पानी में, मतलब जहाँ कम पानी होता है उसका पैर जो होता है लंबा लंबा होता है, तो वो जो है आके पानी में बैठ जाता है, खड़ा हो जाता है। तो खड़ा हो जाता है, अब जो है वो चुपचाप खड़ा रहेगा, हिलना डुलना बंद। फिर उसके जैसे ही वो आता है मछलियाँ सारे इधर से उधर भाग जाते हैं। उसके बाद वो चुपचाप खड़ा रहता है। फिर मछली आती है, डर से फिर भाग जाती है। फिर देखती है कि ये तो कुछ कर नहीं रहा है। उसके बाद फिर मछली सामने आती है, फिर इधर से उधर पार होती है, इधर से उधर बहुत सारी मछलियाँ फिर आने लगती है और मछलियों को ऐसा लगने लगता है अब ये कुछ नहीं करेगा और बिल्कुल वो शांत खड़ा रहता है। और फिर अचानक से एक मछली को चोंच में पकड़ता है और उड़ जाता है। इस तरह से बगुले की तरह ध्यान लगाना होगा, इसमें बतलाया जाता है। इसके बारे में हो सकता है आप सुने होंगे या नहीं सुने होंगे। अगर नहीं सुने हैं तो आप अपने पापा से हो सकता है या दादाजी से पूछ सकते हैं इसके बारे में, या फिर इसको आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, इसके बारे में मिलेगा, या फिर कोई पुराना किताब हो तो हो सकता है संस्कृत का किताब उसमें मिल सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि आज का टॉपिक आप लोगों को पसंद आया होगा। इसी तरह का और कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके फिर आप लोगों से संडे को फिर से मैं मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।